हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे ctet 2022 के लिए महत्वपूर्ण जो प्रश्न की सीरीज चल रही है मैथमेटिक्स की। तो आज की वीडियो में संख्या पद्धति से संबंधित प्रश्न होंगे, जिसमें हिंदू अरेबिक संख्याओं को कैसे लिखते हैं, उसके साथ साथ सन्निकटन मान कैसे निकालते हैं, साथ में रोमन संख्याओं से संबंधित प्रश्न होंगे। उसके अलावा अनुवर्ती पूर्ववर्ती इनसे संबंधित प्रश्न हो या दी गई संख्याओं से बड़ी संख्या और छोटी संख्या बनानी हो, इस प्रकार के प्रश्नों को हम शामिल करेंगे, जो कि हर बार ctet के एग्ज़ाम में कहीं न कहीं पूछे जाते हैं। तो शुरुआत करते हैं आज का पहला प्रश्न, जो कि ctet 2013 का क्वेश्चन है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं थोड़ा आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, और पहले से चैनल में हैं या नए हैं तो लाइक शेयर ज़रूर करें और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। पहला क्वेश्चन है, हिंदू अरबी संख्यांकन पद्धति में चार अंक वाली कितनी संख्याएं होती हैं? इस प्रकार का प्रश्न हर दूसरे तीसरे साल रिपीट होता है। कभी चार अंक का, कभी पाँच अंक का, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस बार पूछा है 2013 का जो क्वेश्चन था उसमें कि पाँच अंक चार अंक की कितनी संख्याएं होंगी। तो सबसे पहले हमें चार अंक की संख्याओं के बारे में पता है करें कि चार अंकों की सबसे ज़्यादा संख्या नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे होती है, सबसे बड़ी संख्या। तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या वो होगी नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। लेकिन इसमें ये संख्याएं कहाँ तक होंगी, जो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे यहाँ तक चार अंक हैं, इसमें एक से लेकर के नौ सौ निन्यानवे तक की दो अंक की और तीन अंक की संख्याएं भी जुड़ी होंगी। तो अगर बात करें चार अंक प्रारंभ की, तो चार अंक प्रारंभ होते हैं एक हज़ार से और नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे पे समाप्त होते हैं। तो क्या करेंगे, इसमें जो तीन अंक की संख्याएं जुड़ी हैं और दो अंक की संख्याएं हैं उनको इसमें से घटा देंगे। तो तीन अंक और दो अंक की जो संख्याएं हैं वो नौ सौ निन्यानवे हैं, दोनों को मिला करके। तो चार अंक की कुल संख्या, चार अंक की कुल संख्या अगर निकालनी हो क्या करेंगे, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या में तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या को घटा देंगे, नौ सौ निन्यानवे को घटा देंगे, तो ये आ जाएगा नौ हज़ार। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। नौ हज़ार संख्याएं ऐसी होंगी जो एक हज़ार से प्रारंभ होंगी और नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे पर समाप्त होंगी, चार अंकों की संख्याएं होंगी। अगला प्रश्न लेते हैं।
अगला प्रश्न है, ये भी CTET 2013 का प्रश्न है। संख्या उनपचास हज़ार पाँच सौ बत्तीस का सन्निकटन हजारवां मान क्या होगा, ये ज्ञात करना है। ऑप्शन दिए हुए हैं। अब संख्या दी है चार हज़ार उनपचास हज़ार पाँच सौ बत्तीस। अब निकालना है हजारवां सन्निकटन मान। हजारवां मान जब हम सन्निकटन में निकालते हैं तो इसमें जो तुलनात्मक मध्य मान होता है वो होता है 500। 500 से बड़ी संख्याएं जो होंगी नेक्स्ट हज़ार में जाएंगी, 500 या उससे अधिक 999 तक। 500 से छोटी जो होंगी, जो दी गई हज़ारवां मान है वहाँ तक जाएगा और इकाई दहाई सैकड़ा वाला मान शून्य हो जाएगा। ये बीच की क्राइटेरिया है। अब इसमें देखेंगे हम यहाँ पर इकाई दहाई सैकड़े पर तुलना करेंगे, ये 500 या 500 से अधिक है या नहीं है। तो 532 500 से अधिक होता है, अधिक है तो जो हज़ारवां वाला भाग है उसमें एक जोड़ देंगे हम और ये तीनों मान शून्य हो जाएंगे। सन्निकटन निकालने के लिए इसमें एक जुड़ेगा तो ये आ जाएगा पचास हज़ार। दोबारा लिख लेते हैं इसको। इसमें एक अंक जुड़ जाएगा, यानी उनपचास हज़ार, और ये संख्या जो थी उनपचास हज़ार और पचास हज़ार के बीच में थी, और पाँच सौ बत्तीस इसके अगर हम तुलना करें तो उनपचास हज़ार पाँच सौ बत्तीस पचास हज़ार के नज़दीक है। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है L X X V triple I की संख्या को का बोध होता है, इससे किस संख्या का बोध होता है। ये आपका रोमन नंबर दिया है, रोमन नंबर इसके ऑप्शन दिए हैं कौन सा इसमें से इसका राइट आंसर होगा। पहले हम देखते हैं कि संख्या में दे रखी है L X X V triple I. L X X, L पचास को शो करता है, एक्स दस को, भी भी दस को, यानी ये हो गया पचास धन दस धन दस यानी सेवेंटी। साथ में इसकी बात करें तो ये आ जाएगा आठ को शो करता है, भी ट्रिपल आई धन आठ, तो सेवेंटी एट इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर फोर। अगला प्रश्न है तीन सात शून्य एक पाँच से बनी पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगी। यहाँ पर अंक दिए हुए हैं, अंक है तीन सात शून्य एक और पाँच, इससे बनानी है पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या। अंक कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच है। तो ऐसी स्थिति में क्या करते हैं, छोटी संख्या पहले लेते हैं, फिर बड़ी संख्या लेते हैं आगे को, और लास्ट में सबसे बड़ी आती है। लेकिन अगर दी हुई अंकों में अगर शून्य हो तो शून्य को पहले नहीं लेते हैं। शून्य से थोड़ी बड़ी संख्या क्या है, एक है, फिर उससे बड़ी तीन है, फिर पाँच और सबसे बड़ी सात है। तो क्या करेंगे, एक को पहले लेंगे फिर शून्य लेंगे। ऐसा क्यों करते हैं, शून्य अगर हम किसी संख्या के पहले रखते हैं तो उसका मान्य में उसकी कोई अपने आप में कोई वैल्यू नहीं होती, संख्या के राइट साइड में उसकी वैल्यू बढ़ती है। तो फिर आ जाएगा तीन, फिर सात, पाँच और फिर सात। तो ये सबसे छोटी संख्या होगी इन दी हुई अंकों की, जो कि मैच करता है ऑप्शन नंबर दो के साथ। तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर होगा। लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, forty three thousand sixty two यानी तैंतालीस हज़ार बासठ का दस की घातों के रूप में विस्तारित रूप में लिखना है। कैसे विस्तार होगा? संख्या दे रखा है तैंतालीस हज़ार बासठ, इसका हम एक्सपेंडेड फॉर्म यानी विस्तारित रूप लिखेंगे। इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, तो चार गुणा दस हज़ार, तीन गुणा हज़ार स्थान पर है तो हज़ार, धन शून्य गुणा सैकड़े पर है सौ, धन छः गुणा दस, धन दो, इकाई पर है तो दो गुणा एक हो। अब इसको घात रूप में लिखना है दस हज़ार को, तो इसको लिखेंगे चार गुणा शून्य कितने हैं, एक दो तीन चार, तो दस की घात चार। इसी प्रकार तीन गुणा दस की घात तीन शून्य है तो तीन, शून्य को गुणा करेंगे किसी संख्या से तो ये शून्य रहेगा, धन छः गुणा दस की घात एक अर्थात दस धन दो। तो ये ऑप्शन नंबर टू के साथ मैच करता है, ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। ये लिखेंगे इसको विस्तारित रूप में। अगला प्रश्न है अट्ठाईस हज़ार तीन सौ आठ में आए आठ के दो स्थानों पर, जो दो स्थान पर आठ आया है, स्थानीय मानों का अंतर ज्ञात करना है। तो संख्या है अट्ठाईस हज़ार तीन सौ आठ। अब यहाँ पर आठ का जो स्थानीय मान है इकाई के स्थान पर है तो आठ गुणा एक अर्थात आठ। यहाँ अगर हम देखें आठ को इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार, थाउजेंड प्लेस पे है तो आठ गुणा एक हज़ार बराबर आठ हज़ार हो गया। यहाँ क्या है, स्थानीय मानों का अंतर पूछा गया है, तो अंतर क्या होगा, आठ हज़ार ऋण आठ, तो दस में से आठ घटाएंगे दो, यहाँ रहा नौ, यहाँ रहा नौ, और क्योंकि यहाँ से हम जब कर्जा लिया था तब जाके बना था तो इसमें बन जाएगा आपका सात। तो सात हज़ार नौ सौ बयानबे, seven thousand nine hundred ninety two, option number one इसका राइट आंसर है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, आई वी के ऊपर बार सी डी आई एक्स से किस संख्या का बोध होता है? इस प्रकार का प्रश्न कई बार प्रश्नों में, एग्जामों में पूछे जाते हैं और उलझन रहती तो क्या लिखेंगे इसको, तो उसको आज मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से इसका मान लिखा जाता है। जहाँ पर बार होता है वो उसका हज़ार गुना को बताता है। तो आई बी मतलब चार, तो चार गुणा हज़ार धन सी डी की बात करें, सी डी दिखाते हैं डी, जैसे एल सी डी एम, आपको पहले भी बता रखा था मैं, अगर आप लोग वीडियो लग, लगातार देखते होंगे। L C D M, L पचास को शो करता है, सी सौ को शो करता है, डी पाँच सौ को और एम हज़ार को शो करता है। तो सी डी, सी यानी सौ, डी पाँच सौ, सी पहले आने पर पाँच सौ में से अगर सौ घटाएंगे तो चार सौ को शो करेगा। और आई एक्स नौ को शो, शो करता है, जीरो नाइन। इनको अगर हम जोड़ दें तो चार हज़ार चार सौ नौ यानी four thousand four hundred nine इसका राइट आंसर होगा, जो दी हुई पर संख्या है। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, चार अंकों की सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्याओं का योगफल। ऑप्शन दिए हुए हैं, ऑप्शन एक दो तीन चार में ऑप्शन दिए हुए हैं। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या वो क्या होगी? नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे सबसे बड़ी संख्या, और सबसे छोटी एक हज़ार। पूछा क्या है इन दोनों का योगफल पूछा है, अर्थात इन दोनों का जोड़ नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे धन एक हज़ार, इनको जोड़ेंगे नौ नौ और ये जोड़ करके दस, दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। दोस्तों अगला प्रश्न है, सोलह हज़ार पाँच सौ चालीस की अनुवर्ती संख्या है। अनुवर्ती, इसको दूसरे शब्दों में उत्तरवर्ती भी कहा जाता है, यानी आगे आने वाली संख्या, इंग्लिश में बोलते हैं सक्सेसिव। तो सोलह हज़ार पाँच सौ चालीस का जो अनुवर्ती होगा उसको के लिए इसमें हम एक को जोड़ेंगे, जैसे एक का अनुवर्ती दो, दो का अनुवर्ती तीन, ये अनुवर्ती कहते हैं। पूर्ववर्ती में एक एक पीछे की संख्या, जैसे छः का पूर्ववर्ती पाँच, दस का पूर्ववर्ती नौ। अगर हम अनुवर्ती की बात करें, तेईस का अनुवर्ती ट्वेंटी थ्री का ट्वेंटी फोर होगा, उसके लिए एक उसमें जोड़ना होता है, तो यह आ जाएगा sixteen thousand five hundred forty one. तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। तो अनुवर्ती और पूर्ववर्ती की हम बात करें, कई बार क्या होता है कि हम जो टर्मोलॉजी होती है, जो शब्द होते हैं उनकी भाषा ना समझ पाते हैं तो क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। तो इसके लिए आप इंग्लिश वाला वर्ड भी देख लें तो वहाँ पर इंग्लिश में होगा, इसको सक्सेसिव लिखा होगा। तो जहाँ पर सक्सेसिव निकालना हो या अनुवर्ती निकालना हो तो प्लस वन करेंगे, पूर्ववर्ती निकालना होगा उसके लिए माइनस वन करेंगे। जैसे अगर हम सत्ताईस का पूर्ववर्ती की बात करें तो सत्ताईस ऋण एक यानी छब्बीस होगा उसका पूर्ववर्ती, यानी पूर्व में आने वाली संख्या, अनुवर्ती यानी आगे आने वाली संख्या। लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस। प्रश्न नंबर दस है, किसी संख्या को नौ से भाग देने पर भागफल बारह तथा शेषफल सात प्राप्त होता है तो संख्या ज्ञात कीजिए। ऑप्शन एक से लेकर चार तक हैं, जो कि एक सौ पच्चीस, एक सौ बीस, एक सौ आठ या एक सौ पंद्रह। तो एक सूत्र होता है भाज्य बराबर भाग देने का जो संबंध है, भाजक गुणा भागफल धन शेषफल, इससे इसको ज्ञात करेंगे। अब इसमें क्या कहा कि वो संख्या, किसी संख्या को नौ से भाग देने पर, नौ से भाग देने यानी भाजक क्या हो गया नाइन, भागफल कितना है ट्वेल्व, शेषफल कितना सात। तो वो संख्या यानी भाज्य, इसको हम संख्या भी लिख सकते हैं, वो संख्या क्या होगी, नौ से भाग दे रहे हैं तो नौ भाजक हो गया, भाग देने पर बारह भागफल आ रहा है, धन शेष कितना बच रहा है सात बच रहा है, बारह नंबर एक सौ आठ धन सात, इसको जोड़ेंगे तो सात और आठ पंद्रह, शून्य धन एक एक, अर्थात ये आ गया एक सौ पंद्रह। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर है। एक सौ पंद्रह वो संख्या होगी जिसको नौ से भाग देने पर बारह शेष, बारह भागफल होगा और सात शेषफल होगा। अगला है प्रश्न नंबर ग्यारह, दो हज़ार नौ सौ दस में क्या जोड़ें कि बारह से भाग देने पर भागफल दो सौ तैंतालीस आ जाए। यहाँ बारह से भाग देंगे, ये भाजक हो गया, भागफल हो गया। यहाँ शेषफल की बात नहीं रखी है, इसका मतलब शेष नहीं बच रहा है। मान लीजिए इस संख्या में हम x जोड़ देते हैं, क्या जोड़ें x, दो हज़ार नौ सौ दस में x जोड़ दें। x जोड़ने पर अगर इसको हम बारह से भाग देंगे तो दो सौ तैंतालीस बार भाग जाएगा, शेष नहीं बचेगा, तो शेषफल हम छोड़ देंगे। अब इसको हम क्या करेंगे, दो हज़ार नौ सौ दस धन x बारह से गुणा करेंगे, बारह तीन छत्तीस हासिल तीन, बारह चौको अड़तालीस, अड़तालीस में तीन जोड़ इक्यावन, हासिल पाँच, बारह दोनों चौबीस, पाँच उनतीस। तो x का मान निकालना है तो इस संख्या को हम पक्षांतर करेंगे, बराबर की दूसरी ओर ले जाएंगे तो एक धनात्मक संख्या क्या हो जाएगी, ऋणात्मक हो जाएगी। दो हज़ार नौ सौ दस घटा करके कितना आ गया, x बराबर छः आ गया। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। अगला है क्वेश्चन, प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बारह, पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या बताओ जो इकसठ से पूर्ण भाज्य हो। पांच अंकों की हम सबसे बड़ी संख्या की बात करें तो होती है नौ हज़ार निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे। अब इसमें हम इकसठ से भाग देते हैं, सिक्सटी वन से भाग देते हैं, एक बार जाएगा, दो अंक हैं तो सिक्सटी वन घटा करके उतरा नौ। अब इसमें हम भाग देंगे छः छः छत्तीस, तो छः बार चेक करने का तरीका है। घटाने के बाद आ गया उतरा नौ, तेईस में यानी आठ तीन चौबीस, यहाँ छः सॉरी छः तीन अठारह, तो तीन बार जाएगा अनुमानित तौर पर। अब तीन से गुणा करके वन एटी थ्री घटाने के बाद आ गया उतरा नौ, नौ बार छः नौ चौवन होते हैं, छप्पन है, घटा करके आ गया बीस, बीस शेष बच रहा है। अगर यही संख्या को हम बीस को उसमें घटा देंगे जो बची हुई संख्या है, तो हमारा यहाँ शेषफल शून्य आ जाएगा, अर्थात इकसठ से पूरी बार भाग चला जाएगा। इसलिए वो अभीष्ट संख्या क्या होगी, निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे में बीस को घटा देंगे। बीस घटाने के बाद ninety nine thousand nine hundred seventy nine, option number one इसका राइट आंसर है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.